हेलो गाइस, मैं हूँ पूजा और आप सबका स्वागत है veg Indian recipes by Pooja में। आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही रिफ़्रेशिंग कूलिंग summer drink की रेसिपी, जिसे आप मिनटों में ही बनाकर तैयार कर सकते हैं। आपको बहुत देर तक किचन में रहने की ज़रूरत नहीं है और जो बहुत ही रिफ़्रेशिंग और कूलिंग होता है दोस्तों, आप देखकर समझ ही गए होंगे। तो आज हम बनाएंगे मसाला छाछ। बहुत ही इजी रेसिपी है, पसंद आए तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो do consider to subscribe my channel. तो चलिए रेसिपी शुरू कर लेते हैं। तो मसाला छाछ बनाने के लिए मैंने लिया है यहाँ पे 1 कप ताज़ा दही। ये बिल्कुल फ्रेश दही है, हमें खट्टा दही नहीं चाहिए। तो हम यहाँ पे 1 कप के तकरीबन दही ले लेंगे एक मिक्सर जार में और उसमें हम डालेंगे फ्रेश हरा धनिया। तो यहाँ पे मैंने कुछ हरा धनिया के लीव्स ले लिए हैं जो इस रेसिपी को बहुत अच्छा टेस्ट देगा। और साथ ही हम इसमें डालेंगे कुछ फ्रेश mint leaves यानी कि पुदीने के पत्ते, जो हम इसको बहुत ही कूलिंग बनाएगा। तो इन दोनों चीज़ों को डालने के बाद हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक। तो यहाँ पे मैं काला नमक का इस्तेमाल कर रही हूँ, आप चाहें तो यहाँ पे आप वाइट सॉल्ट का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, पर यहाँ पे काला नमक के इस्तेमाल से इसका टेस्ट बहुत ही लाजवाब आता है। तो यहाँ पे आप डालें स्वाद के अनुसार नमक और हम डालेंगे साथ में भुना हुआ जीरा। तो यहाँ पे मैं तकरीबन 1 टीस्पून भुना हुआ जीरा डाल रही हूँ। अगेन आप इसे भी अपने स्वाद के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो और इसमें फ्लेवर लाने के लिए हम डालेंगे बहुत थोड़ा सा Chaat masala. आप ज़्यादा ना डालें, थोड़ा ही डालें। थोड़ा सा Chaat masala डाला है मैंने। अब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्सर जार में पीस कर तैयार कर लेंगे, अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे। तो अब मैं आपको इसको ब्लेंड करके दिखाती हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसे ब्लेंड करके तैयार कर लिया है और अब हम इसमें मिलाएंगे तकरीबन 2 से 2.5 कप पानी, ताकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी पतली हो सके, क्योंकि छाछ पतली ही अच्छी लगती है। तो अब हम इसमें मिलाएंगे थोड़े से आइस क्यूब्स। तो यहाँ पे मैंने 5 से 6 आइस क्यूब्स भी डाल दिए हैं और साथ में हम इसमें डालेंगे 1 टीस्पून लेमन जूस। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से फिर से ब्लेंड कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखिए मैंने ब्लेंड करके इसको तैयार कर लिया है। ये कितनी फ्रॉदी बनकर तैयार हुई है। और साथ में इसे मैं सर्व कर रही हूँ एक सर्विंग ग्लास में, जिसे मैंने थोड़ा सा नींबू और Chaat masala से गार्निश कर दिया था उसके एजेस को। तो अब हम इसमें पोर करेंगे अपनी बनाई हुई छाछ। तो ये बहुत ही कूलिंग और रिफ़्रेशिंग होती है। इस गर्मी में अगर आप एक ग्लास ये छाछ पी लेते हैं तो आप बिल्कुल तरोताज़ा महसूस करेंगे। और इसे हम गार्निश करेंगे पुदीने के पत्ते के साथ। तो लीजिए हमारी कूलिंग रिफ़्रेशिंग मसाला छाछ मिनटों में बनकर तैयार हो चुकी है। फटाफट से किचन में जाइए, अपने लिए तैयार कीजिए और आपको ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मैं मिलती हूँ अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना।